सभी छात्रों को नमस्कार। आज हम पढ़ने जा रहे हैं तुलनात्मक अध्ययन का तीसरा और चौथा पेज। इस पेज में हम देखने वाले हैं तुलनात्मक अध्ययन। आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो इस पेज में नपुंसक के भेद बताए गए हैं। सबसे पहले चरक संहिता में नपुंसक के भेद नहीं है। चरक संहिता में जो शब्द आया है वो केलेब आया है। तो केलेब के भेद अष्टोदरी अध्याय में बताए गए हैं, जो कि उन्नीसवां अध्याय है सूत स्थान का, कि उसके चार भेद होते हैं। कौन कौन से? तो बीजोपघात के कारण, ध्वजभंग के कारण, जराया यानी बुढ़ापे के कारण, वृद्धावस्था के कारण और शुक्र क्षय। जबकि सुश्रुत संहिता में जो श्लोक दिए गए हैं उसमें भी नपुंसक शब्द नहीं आता है, पर ये वर्णन में शब्द यूज किया गया है कि इसमें नपुंसक के भेद बताए जा रहे हैं पांच। तो पांच भेदों में जो चार जो इसमें से साशुक्र होते हैं, यानी जिनके अंदर शुक्र पाया जाता है, असेक, ईसक, कुंभिक और सुगंधिक। तो इनको याद रखने का तरीका देखते हैं। पहले तो ये चार, तो याद रखने के तरीका यहाँ पर हम आ शब्द को लेंगे तो आ शब्द से बना शब्द बनाएंगे अपनी, यहाँ पर ईर्ष्या शब्द लेंगे ईर्ष्या, यहाँ पर का शब्द लेंगे की सौगंध, है ना। तो जो सा शुक्र वाले हैं उनको याद रखने का तरीका है अपनी ईर्ष्या की सौगंध, है ना। जैसे कोई व्यक्ति अपनी माँ की सौगंध खाता है, कोई जो है आ, किसी अन्य प्रिय वस्तु की सौगंध खाता है, वहीं अपन यहाँ पर कह रहे हैं अपनी ईर्ष्या की सौगंध। तो ये चार ऐसे नपुंसक होते हैं जिनके अंदर शुक्र रहता है। एक शुक्र रहित होता है जिसका नाम, जिसको कहते हैं सड्ड। तो ये हमें याद रखना है। और इसके भी दो भेद होते हैं, नर संड और नारी सड्ड। कौन सा जो है नपुंसक का भेद शुक्र रहित होता है, ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है। सुश्रुत संहिता के जो सारी स्थान है, सारी स्थान का जो दूसरा अध्याय है उसमें ये भेद बताए गए हैं। फिर नपुंसक के बाद में हम केले पे बात कर रहे हैं, तो दोबारा इसका वर्णन या बताने की आवश्यकता इसलिए महसूस होती है क्योंकि जब सुश्रुत संहिता में नपुंसक के ये भेद बताए गए हैं, यहाँ पर जो कारण गिनाए जाते हैं या रीजन बताए गए हैं, वह माता पिता के शुक्र संभोग के समय जो उनकी मानसिक स्थिति है या जिसको लेके वो आगे बढ़ते हैं सहवास में, उसके कारण ये नपुंसक उत्पन्न होते हैं। जबकि इसके बाद जब सुश्रुत संहिता के चिकित्सा स्थान में केलेब का वर्णन आता है तो वो बाजीकरण के संदर्भ में किया गया है।
ऐसे ही चरक संहिता के अष्टोदरी अध्याय में केलेब्य की चार भेद बताए गए हैं। ये अष्टोदरी अध्याय वही अध्याय है जिसमें सभी प्रकार के रोगों के भेद बताए गए हैं। लेकिन जब चरक का चिकित्सा का जो थर्टी चैप्टर है, जिसको हम योनि व्यापद नाम से जानते हैं, इस योनि व्यापद चैप्टर में शुक्र क्षय जन जब बीमारियां आई हैं तो उसमें केलव्य का वर्णन आया है। तो ऐसा प्रकार, ऐसा दो जगह इसका वर्णन चरक में आया है। चूंकि योनि व्यापद अध्याय द्रणमल द्वारा पूरे थे तो ऐसा मान सकते हैं कि यह द्रणमल द्वारा बताया गया है। तो ये केलव्य के चार भेद जो है वो चरक चिकित्सा अध्याय थर्टी में है और ये द्रणमल द्वारा पूरे थे। इन चार में जो है पहला है बीजोपघात, दूसरा है ध्वजभंग, तीसरा है जराजन और चौथा होता है शुक्र क्षयजन। बीजोपघात का मतलब है जो हेरिडिटी यानी जो हेरिडिटी यानी अनुवांशिक जो होता है वो बीजोपघात में आता है। ध्वजभंग किसी बीमारियों के कारण हो सकता है। जरा यानी बुढ़ापा, जैसे सत्तर साल के बाद वृद्धावस्था चालू होती है, सुश्रुत में चरक में साठ साल के बाद चालू होती है, तो उसके बाद शुक्र का जो क्षय होगा वो जराजन्य में आएगा और अत्यधिक व्यवहार के कारण शुक्र क्षय जन्य चौथा होता है। इनमें से जो शुक्र क्षय मन वाला है वो चरक में क्या माना गया? असाध्य माना गया। असाध्य कौन सा होता है वो एग्जाम में आता है, ये हमें ध्यान रखना है। बात करें सुश्रुत की तो सुश्रुत में छह बताए गए हैं और ये छह जो है आप प्रकरण सुश्रुत के सारे स्थान में था तो उसमें माता पिता वाला कंसेप्ट आया था। यहाँ पर जो है वो बाजीकरण चैप्टर है, छब्बीसवां चैप्टर, उसमें इसका वर्णन किया गया है। इन छह में पहला होता है सहज यानी जन्मजात जो होता है वो सहज है। दूसरा है शुक्र क्षय जन्म। ये शुक्र क्षय जन्म मैंने यहाँ इसलिए लिखा है क्योंकि इसी में ध्वजभंग बताया गया है। जो शुक्र क्षय जन्म दूसरा कारण होता है उसी के अंतर्गत ये ध्वजभंग जो चरक का है वो बताया गया है। ठीक है, ये इसके अंतर्गत बताया गया है। और जो जराजन्य है, जराजन्य की जगह ब्रह्मचर्य जन्म बताया गया, यानी आयु बदल गई है। चरक में बुढ़ापे के कारण बोला गया था और यहाँ पर जो ब्रह्मचर्य है जिसमें शुक्र का वेग रोकेगा, तो यहाँ पर आप जब पारिक पढ़ते हो तो उसमें एक रीजन लिखा रहता है शुक्र वेग अवरोध, तो वो शुक्र वेग अवरोध वाला जो है वो ब्रह्मचर्य जन्य के लिए बताया गया है। लेकिन सही जो सही शब्दावली वो ब्रह्मचर्य है। फिर एक मर्म छेदन जन्य होता है जो कि है चौथा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये हम एनाटॉमी में पढ़ेंगे कि कौन सी मर्म के छेदन से नपुंसकता आती है। तो उस मर्म का नाम जो है वो बिटप मर्म है। यहाँ हमें मालूम होना चाहिए कि इस मर्म का नाम क्या है, तो इस मर्म का नाम जो है बिटप मर्म है।
ठीक है, फिर एक मानसिक होता है, ये अतिरिक्त बताया है। एक आहारज होता है, तो आहारज शब्द की जगह जो श्लोक में आया है वो है कटुक अम्ल उष्ण लवणई अति मात्रोपसेवते। तो कौन कौन से रस के कारण जो है केलवता आती है, तो उसमें एक रस जो है वो कटु है, जो एक रस है वो है कटु है, ठीक है। फिर एक रस जो है वो है लवण, एक रस है अम्ल और एक रस है लवण, यानी जो पित्त वर्धक रस होते हैं उन वो रस जो है शुक्र का नाश करने वाले होते हैं इस प्रकार से। तो यहाँ इसके लिए आहारज शब्द यानी आहार जन जो है वह अपन कह सकते हैं कि छठा जो है वो आहार के कारण बताया है। तो बीजोपघात और सहज एक दूसरे से मेल खाते हैं। शुक्र क्षय में ही सुश्रुत ने ध्वजभंग का वर्णन कर दिया है। जरा की जगह यहाँ पर ब्रह्मचर्य बताया है। ब्रह्मचर्य न लिखा होके पारिक में शुक्र वेग अवरोध लिखा हुआ है, क्योंकि ब्रह्मचर्य में 25 साल तक शुक्र के वेग को रोका जाएगा। और एक मर्म छेदन जन बताया है जो कि विटप मर्म के कारण होता है, ठीक है। इसके अलावा मानस और आहारज ऐसे छह हो जाते हैं। दो जगह दो जगह वर्णन होने के कारण आया है कि एक जगह जो है वो शारीरस्थान में वर्णन किया है जहाँ पर माता पिता की क्या स्थिति होती है सहवास के समय, उसके कारण नपुंसक पैदा होते हैं, और दूसरी जगह बाजीकरण वाले चैप्टर में वर्णन किया है। इसके बाद में आते हैं शारीरस्थान की अन्य चीजें जो कि शरीर वृद्धि कर भाव, उनकी संख्या चार बताई गई है। यह चरक के शारीरस्थान के छठवें चैप्टर में है। ये सभी प्रकरण छठवें चैप्टर के हैं। तो इनको याद रखने का एक फॉर्मूला है, वो अपन यहाँ पर पढ़ सकते हैं, लिख सकते हैं। वो एक फॉर्मूला है आकाश। शरीर वृद्धि कर भाव कौन कौन से होते हैं? आकाश होते हैं, ए के और एस। आकाश यानी कि आहार सौष्ठव, काल योग, ठीक है, फिर ए से आवेघात और जो है एस से स्वभाव संसिद्ध। इसमें जो स्वभाव संसिद्ध होता है वह कॉमन फैक्टर होता है, वह जो है शरीर वृद्धिकर भावों में भी आता है और बल वृद्धिकर भावों में भी आता है, दोनों में आता है। ये एग्जाम का क्वेश्चन है, बहुत पूछा जाता है। बल वृद्धिकर भाव कितने होते हैं? तो तेरह होते हैं। बल किसका है? तो तेरह है, है ना। कौन बढ़ाएगा बल? तू तू बढ़ाएगा, अपना बढ़ाएगा। तो बल किसका है भैया बल? तो अपन ने कहा तेरह है, है ना।
बल वृद्धि कर भाव जो है उनकी संख्या तेरह बताई गई है। ये देखिए चरक सारी अध्याय छठवें का तेरहवां श्लोक है ये भी। फिर इसके अलावा इसी चैप्टर में आहार वृद्धिकर भाव बताए गए हैं जिनकी संख्या जो है वो छह है। तो आहार वृद्धिकर भाव कौन कौन से होते हैं? अग्नि, वायु, स्नेह, क्लेद, काल और संयोग। इनको याद रखने के लिए यहाँ पर एक लाइन लिख सकते हैं, अग्नि वायु स्नेह से करो काल का सामना। अग्नि वायु स्नेह से करो काल का सामना। अग्नि वायु स्नेह से करो काल का सामना। ऐसा करके अपन इनको याद कर सकते हैं। ये अच्छे होते हैं। अग्नि अपन जानते हैं महाभूतों में है, अग्नि वायु स्नेह जल हो गया एक प्रकार से। इसके अलावा क्लेदन होगा उसके माध्यम से, और काल आहार को पचने में टाइम भी लगता है और उसके संयोग से धातु साम्य रहती है। ऐसे करके आहार परिणाम का भाव जो है वो छह बताए गए हैं। किसने बताए हैं? तो चरक ने बताए हैं। सारे स्थान में इनका वर्णन किया हुआ है, ये हमें मालूम होना चाहिए। अष्टांग में इनका वर्णन नहीं मिलता है। इसके बाद बढ़ते हैं कोष्ठांग में। तो कोष्ठांग की संख्या चरक में पंद्रह बताई गई है। चरक के कोष्ठांग कौन कौन से होते हैं? तो पंद्रह में आता है हृदय बस्ती नाभि, तीन के क्रम में याद करेंगे। जैसा मैं याद कराना चाहता हूँ वो आपको देख, उसको देखिए। हृदय बस्ती नाभि, ये तीन याद कर ली। हृदय बस्ती नाभि, जैसे ती, तीन मर्म होती हैं वैसे ही यहाँ पर तीन नाम याद किए, हृदय बस्ती नाभि। वैसे त्रिमर्म में हृदय बस्ती और मूर्धा आता है, लेकिन हमने यहाँ नाभि गिना है। फिर यकृत प्लीहा और क्लोम, यकृत प्लीहा जोड़ा सबको मालूम है। इसके अलावा क्लोम, वक्र और बपावान, ऐसे करके ये आठ हो जाएंगे। हृदय बस्ती नाभि, यकृत प्लीहा क्लोम, वक्र और बपावान। फिर जोड़े में आमाशय पक्वाशय, यानी आम, आम यानी कच्चे भोजन का स्थान, पक्व यानी पके हुए भोजन का स्थान, आमाशय पक्वाशय, क्षुद्रांत स्थूलांत, छोटी आंत बड़ी आंत, उत्तर गुद अधर गुद, ऊपर की तरफ उत्तर, नीचे की तरफ अधर, और एक पुरीस जहां से निकलता है पुरीस आधार। ठीक है, तो यहाँ तक आठ है ना। जैसे हम पढ़ेंगे सुश्रुत में कोष्ठांग की संख्या जो है कितनी बताई गई, आठ बताई गई। तो चरक के पहले आठ कोष्ठांग जो है वो कोष्ठांग है एक प्रकार से, हृदय बस्ती नाभि, यकृत प्लीहा क्लोम, वक्र वपावाहन, ये आठ हो गए। फिर आहार का क्रम है पचने का, सबसे पहले खाना खाया तो आमाशय में गया, उसके बाद में पक्वाशय में गया, पक्वाशय के बाद छोटी आंत में, छोटी आंत से बड़ी आंत में, बड़ी आंत से उत्तर गुद, उत्तर गुद से अधर, अधर गुद, अधर गुद के बाद में पुरीषाधार, फिर गुद मार्ग से बाहर निकल गया। तो ऐसे करके ये जो है पूरा ये सात नाम जो है, ये सातों के सातों आप पाचन तंत्र के क्रम में इनको याद कर सकते हो।
ये सातों नाम जो है यहाँ से स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ से अपन पाचन तंत्र के क्रम में इनको याद कर सकते हैं। और आठ नाम जो है तीन तीन और दो, हृदय बस्ती नाभि, यकृत प्लीहा क्लोम, वक्र और बपावान, ऐसे करके टोटल चरक के पंद्रह कोष्ठांग याद कर लिए जाते हैं। कोष्ठांग की जो विशेषता है वो हमें मालूम होना चाहिए। जैसे पारिक में भी लिखी है कि फुफ्फुस को कोष्ठांग नहीं माना है, लंग्स नहीं मांगने हैं। और क्लोम जो है जिसको पिपासा का मूल कहते हैं, वह उसका वर्णन केवल चरक ने किया है। यानी क्लोम जो है वह चरक ने स्पेशली बताया गया चरक वाले कोष्ठांश में, जिसको गौर करके रखना है। सुश्रुत की बात करते हैं तो सुश्रुत में आता है हृदय, उंडुक, फुफ्फुस, रुधिर स्थान, आम स्थान, अग्नि स्थान, पक्क स्थान, मूत्र स्थान, यानी पांच तो स्थान बताए गए हैं सुश्रुत में। कौन कौन से स्थान है? रुधिर का स्थान है, आम का स्थान है, आम के बाद में अग्नि का पाचन हो जाएगा, अग्नि से पक जाएगा भोजन, पकने के बाद में मूत्र पुरुष बन जाएंगे। तो ये ऐसे करके पांच स्थान है। और यहाँ पर हृदय, उंडुक और फुफ्फुस है। उंडुक, एच, हार्ट और एफ फुफ्फुस, तो ये हो जाता उफ, उफ और उफ के अलावा इनने पांच स्थान बताए। तो उफ और पांच स्थान जो है वो सुश्रुत में बताए गए हैं। उफ, उफ यानी उंडुक, फुफ्फुस, हृदय और पांच स्थान। अष्टांग संग्रह की बात करते हैं तो उनने हृदय के अलावा उंडुक, फुफ्फुस यानी उफ, उफ के बाद में हृदय, कृत प्लीहा, बस्ती, वक्रांत, उफ करके इनने भी बताए हैं। उफ, हृदय, उंडुक, फुफ्फुस इसमें भी है। उसके बाद में ये जो है आपका यकृत प्लीहा आ गए जोड़े वाला, ये हो गया पांच। फिर यहाँ से आप देखो कि जो आंत है, आंत से पाचन होगा, है ना, उसके बाद में वक्र और बस्ती में मूत्र जो है बनेगा। तो आंत, यहाँ से आंत में मल बन रहा है और यहाँ पर मूत्र बनता है। आंत में मल का निर्माण होता है और यहाँ पर बस्ती और जो है वक्र में क्या बनेंगे आपका मूत्र। तो ऐसे करके आप अष्टांग संग्रह के याद रख सकते हैं। यहाँ पर मूत्र का संग्रह होगा, बस्ती वक्र में निर्माण चालू होगा और बस्ती में संग्रह होगा, वैसे ही आंत में पूरी हो जाएगा संग्रह का अन्य आठ बताएं। अष्टांग हृदय की बात करते हैं तो अष्टांग हृदय ने कोष्ठांग इन आठ के अलावा नाभि, क्लोम और डिम्फ और बताए। तो डिम्फ बहुत ही इंपॉर्टेंट, डिम्फ यानी ओवरी जैसे कह सकते हैं। ओवरी को कोष्ठांग किसने माना है तो उसका आंसर क्या हो जाएगा? अष्टांग हृदय। अष्टांग हृदय ने डिम्फ यानी ओवरी को भी कोष्ठांग माना है।
ये मैंने अतिरिक्त आपको पढ़ा रहा हूँ क्योंकि पारिख में इतना डिटेल नहीं है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। काश्यप ने तेरह कोष्ठांग माने हैं, उनने उत्तर गुद और अधर गुद को एक ही गुद कहा है और पुरीषाधार को नहीं माना है। किसको नहीं माना है? पुरीषाधार को नहीं माना है, गुद एक ही बताइए। काश्यप बच्चों के डॉक्टर्स हैं, बच्चों में बच्चे मल त्याग करने के लिए वेट नहीं करते हैं, ना उनको धारण करते हैं। बच्चों को कितना भी हम कपड़े पहनाएं, नैपकिन पहनाएं, तुरंत पोटी बाहर कर देते हैं, तो पोटी रोकने का उनमें कोई सिस्टम नहीं होता है, तो पोटी रोकने का नहीं होता है, इसलिए पुरीषाधार बच्चों में नहीं होता है। इसके अलावा बच्चे ज़्यादा मल को रोक के नहीं रखते हैं, टॉलरेट नहीं करते हैं, एक दिन में कई बार करते हैं, तो गुदा उनकी बड़ी नहीं होती, इकट्ठी रहती है। उत्तर गुद अधर गुद को नहीं माना है, उसके यहाँ एक गुद को बताया है। तो अगर हम बच्चों से कंपेयर करके याद करते हैं तो हमें याद रहेगा कि उत्तर गुद अधर गुद ना होके एक ही गुद होती है छोटे बच्चों में तो, और पुरीषाधार तो बिल्कुल नहीं होता है। इसके बाद आशय देखते हैं। आशय की संख्या सुश्रुत में संहिता में पुरुष में सात बताई गई है, वाताशय, पित्ताशय, कफाशय, रक्ताशय, आमाशय, पक्वाशय और मूत्राशय। स्त्रियों में अलग से एक आशय बताया जिसका नाम है गर्भाशय। तो स्त्रियों में आशयों की संख्या आठ होती है। ये सुश्रुत सारी अध्याय पाँच में बताए गए हैं। तो ये तीन तो देखिए इसमें से जो आशय हैं वो दोषों के हैं, वात, पित्त, कफ। फिर उसके बाद में तीन जो है वो आ, रक्त का है, रक्त। इसमें जो इसमें जो चार आशय हैं वो तो दोषों के हैं। आप देखिए वाताशय, पित्ताशय, कफाशय, रक्ताशय, सुश्रुत रक्त को भी दोष मानते हैं। फिर तीन ये आहार का पाचन होगा, पहले आमाशय में कच्चा भोजन रहता है, पक्वाशय में पक जाता है और उसके बाद में मलमूत्र का निर्माण हो जाता है। तो ऐसे करके इनको याद रखेंगे। चार दोषों के हैं, वाताशय, पित्ताशय, कफाशय, रक्ताशय, और तीन जो है वो आहार पाक जैसे हैं, आमाशय, पक्वाशय, मूत्राशय। स्त्रियों में आठवां आश्रय अलग से होता है। सारंगधर ने स्त्रियों में दो स्तनाशय और बताए हैं। तो दो स्तनाशय का वर्णन किसने किया है? तो वो सारंगधर ने किया हुआ है। अब सारंगधर में थोड़ा सा एस से सारंगधर की स्पेलिंग चालू होगी और यहाँ पर एस से ही चालू होगा हमारा स्तनाशय। स्तनाशय सारंगधर ने बताया है। सारंगधर ने थोड़ा नाम भी चेंज किए। पित्ताशय जो होता है, ये पित्ताशय जो है, पित्ताशय की जगह अग्नाशय बताया है, क्योंकि सारंगधर ने जो है है ना, अग्नाशय पित्त का पाचक पित्त की मात्रा तिल प्रमाण बताइए और उसका स्थान क्या बताया, अग्नाशय बताया। काश्यप में आते हैं तो काश्यप में सात हैं, मल मूत्र क्रमी, क्रमी आश्रय का वर्णन किसने किया है? तो वो काश्यप ने किया है। आम, पक, कफ, वायु, ये सात आश्रय बताए हैं। हमें याद रखना है कि क्रमी आश्रय का वर्णन किसने किया है। के फो क्रमी और के फो काश्यप, ऐसा करके याद करेंगे तो याद हो जाएगा। क्रमी आश्रय का वर्णन किसने किया है? तो काश्यप ने किया है, ये हमें याद रखना है।
इसके बाद पढ़ते हैं त्वचा के भेदों में, तो त्वचा के भेद चरक में, अष्टांग संग्रह में और काश्यप ने छह बताए, जिनको याद रखने का तरीका होता है चक, चक दे इंडिया, चक दे इंडिया कहते हैं जब मैच में सिक्स पड़ता है, क्या कहते हैं अपन, चक दे इंडिया। चक दे इंडिया यानी चरक, अष्टांग संग्रह और काश्यप ने इनकी संख्या कितनी बताई है, छह बताई। ठीक है, चरक काश्यप याद रह जाएगा। अष्टांग संग्रह हृदय में कंफ्यूज हो सकते हैं, तो यहाँ याद रखना है कि जो संग्रह जब मैच खत्म होता है तो मैच में हाईलाइट बताए जाते हैं। आइए अब देखते हैं मैच में कितने सिक्स पड़े। कुल मिला के सिक्स का क्या करता है, जो वीडियो रिकॉर्डिंग वाला है वो संग्रह करता है सिक्स का। और लास्ट में आइए देखते हैं अब मैच में कौन कौन से सिक्स पड़े, कितने पड़े, ऐसा आपको हाईलाइट दिखाता है। तो सिक्स का क्या होता है, संग्रह होता है, ऐसे करके याद रखना है। सिक्स रन का क्या होता है, संग्रह होता है। फिर बढ़ते हैं आपके सुश्रुत में, अष्टांग में, हृदय में, मतलब आधुनिक और सारंगधर में सात बताए हैं। तो इन सभी अक्षरों को जोड़ते हैं, सुश्रुत, अष्टांग, आधुनिक और सारंगधर, तो सास करके फॉर्मूला बन जाता है। और सास को अपने साथ रखना चाहिए, मतलब हर काम में मिला के काम करना चाहिए। तो सुश्रुत, अष्टांग हृदय, आधुनिक, सारंगधर में सात बताए गए। हृदय और संग्रह में हम फिर से कंफ्यूज हो सकते हैं, तो हृदय को हम अपने साथ हमेशा अपने साथ रखते हैं। हृदय जो है दिल को अपने साथ रखते हैं, तो हृदय में सात हैं और संग्रह में छह हैं, ऐसा करके याद रखना है। तो चक दे इंडिया, चरक, अष्टांग, काश्यप में छह और सुश्रुत, अष्टांग, आधुनिक में और सारंगधर में सात बताएं, ऐसा याद रखना है। फिर आते हैं धमनियों में, तो चरक में धमनियों की संख्या जो है वो 200 बताई गई है। चरक सारी अध्याय सात में, सारी स्थान में 200 बताए गए हैं। सुश्रुत संहिता में 24 बताई गई हैं, वो भी शोणित वर्णीय अध्याय में, जो कि चौदहवां अध्याय है, जिसमें ये कहा गया है कि रस का स्थान हृदय है। हृदय में फिर बाद में ये 24 धमनियों से पूरे शरीर में रस का संवहन होता है। 10 अधोगामी, 10 ऊर्ध्वगामी और 4 तिर्यकगामी। तो ये है ना, 10 अधोगामी, 10 ऊर्ध्वगामी और 4 तिर्यकगामी, ये स्पेशल फिगर जो है सुश्रुत में कितना बताया गया, 24। ये हमें याद रखना है। 10 ऊर्ध्वगामी होती हैं, 10 अधोगामी होती हैं और 4 तिर्यकगामी होती हैं। धमनियां ऐसी 24 बताई गई। फिर आते हैं कुष्ठ के भेदों में, तो चरक में कुष्ठ के भेद 7 बताए गए हैं, 18 भी बताए गए हैं और असंख्य भी बताए गए हैं। अब मैं बता देता हूँ कौन कहाँ पे बताया गया है। तो चरक संहिता में 7 भेद कहाँ बताए गए हैं, सूत स्थान में। जो सूत स्थान का 19वां चैप्टर है उसमें 7 आते हैं। जो चिकित्सा का चैप्टर है वहां पर सात जो है और ग्यारह अठारह बताएं। और जो निदान वाला चैप्टर है, कुष्ठ निदान है, कुष्ठ निदान जो चैप्टर है वो वहां पर असंख्य भी बताए गए। तो ऐसा करके अष्टोदय अध्याय में सात बताए गए हैं कि कुष्ठ के, है ना, और विसर्प के भेद सात होते हैं। चिकित्सा में सात और सात महाकुष्ठ और ग्यारह क्षुद्र कुष्ठ अठारह बताए गए हैं। और निदान स्थान में कुष्ठ असंख्य भी होते हैं, ऐसा चरक में बताया गया है। सुश्रुत संहिता में अठारह भेद बताए गए हैं, सात महाकुष्ठ होते हैं और ग्यारह क्षुद्र कुष्ठ होते हैं। इसके अलावा दो आचार्यों को और याद रखना है, भेल और काश्यप का। भेल ने अठारह बताए हैं टोटल, अठारह में नौ साध्य और नौ असाध्य बताए हैं। तो देखो अब पहले तो ये नाम याद करते हैं कि किसने अठारह बताए हैं। तो जो काश्यप हैं बच्चों के डॉक्टर हैं, बच्चों बच्चों में कोई भेदभाव नहीं करना चाहिए। सपोज आपके यहाँ एक लड़का है एक लड़की है, तो आप ऐसा थोड़ी ना करोगे कि लड़की को ज़्यादा दे दोगे लड़की को कम दे दोगे, दोनों हमारे लिए समान है। तो काश्यप की नज़र में दोनों समान है। तो जो इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है नाइन नाइन है ना, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हुआ है नाइन नाइन। ऐसे ही भेल जो है वो आम भाषा में हम कहें कि आदिवासी समाज को रिप्रेजेंट करते हैं, तो आदिवासियों में भी कन्या संतान में और पुरुष संतान में कोई भेद नहीं किया जाता है। तो दो लोग जो कि बच्चों में भेदभाव नहीं करते, ना तो भेल करते हैं ना काश्यप करते हैं, उन दो लोगों ने जो भेदभाव नहीं करते, दोनों ने इक्वल नौ नौ करके भेद बताए हैं, नौ साध्य और नौ असाध्य। ऐसा करके आपको याद रखना है कि दो लोग जो कि भेदभाव नहीं करते हैं, उन्हीं लोगों ने नौ साध्य और नौ असाध्य कुष्ठ बताए हैं। कौन है वो? भेल और काश्यप। इसके बाद में आते हैं उन्माद के भेदों में। तो उन्माद के भेद चरक में जो है वो पांच बताए गए हैं। कौन कौन से? वात पित्तज कफज सन्निपातज और आगंतुज, ऐसे करके पांच भेद बताए गए हैं। चरक संहिता में कहाँ बताए गए हैं? तो आप बोलोगे निदान स्थान में बताए गए हैं, चिकित्सा में बताए गए हैं। लेकिन मैं आपको समझा देता हूँ, चरक में जब भी भेदों की बात की जाएगी तो चरक संहिता के अष्टोदय अध्याय यानी उन्नीसवें अध्याय में जितने भेद लिखे रहते हैं वहीं उसका सही आंसर माना जाता है। तो यहाँ पर जो है चरक संहिता में उन्माद के कितने भेद हैं, तो उसका आंसर अष्टोदय अध्याय से तय होगा। कितने होते हैं? पांच, पांच भेदों में वर्णन किया गया उन्माद का। सुश्रुत ने, वाग्भट ने, माधव ने, सारंगधर ने छह बताए। बाकी लघुत्रयी के माधव सारंगधर और बृहत्त्रयी के सुश्रुत वाग्भट ने छह बताए। कौन कौन से? वातज, पित्तज, कफज, सन्निपातज, मानस दुखज और विषज। तो ये मानस दुखज है ना, और आगंतुज आने वाले कारणों से होता है। यहाँ पर मानस और विषज और बताएं।
ठीक है, ये कौन कौन से हैं? सुब, शुभ मासा, शुभ मासा, ठीक है, है ना, जैसे अपन शुभ प्रभात बोलते हैं, यहाँ पर शुभ मासा। सुश्रुत वाग्भट माधव और सारंगधर ने कितने बताए हैं? छह बताए हैं, ऐसा करके याद रखना है। मन दुखी हो रहा है इनको बताते समय विसज वाला, तो मानस और विसज ऐसे करके छह बताते हैं। फिर इसके बाद आगे बढ़ते हैं कंपेरिजन में, तो सोत आता है। सोत के जो है सबसे पहले चरक दो भेद बताते हैं सोत के, है ना, कौन कौन से? निज और आगंतुज, है ना। निज के भी एकांग, सर्वांग, अर्धांग करके ऐसे तीन भेद होते हैं, और आगंतुज जो है वो ऐसा करके दो भेद बताए चरक चिकित्सा अध्याय बारह में। लेकिन मैंने आपको समझाया जब भी चरक में दोषों के भेद पूछे जाते हैं तो उसका आंसर कहाँ से तय होता है? उन्नीसवें अध्याय से, चरक सूत्र अध्याय उन्नीस, अष्टोदरी अध्याय में जितने भी रोगों के भेद बताए जाते हैं वो फाइनल फाइनल आंसर होता है। तो यहाँ पर अगर हम आपको एक ही आंसर टिक लगाना हो कि चरक में शोध के कितने भेद हैं, तो आपके अनुसार हमेशा आंसर क्या निकलेगा? तीन। तीन आंसर सही है, दो आंसर सही नहीं कहलाएगा अगर आपको सही एक चुनना है तो, क्योंकि ये दूसरा जो है शोध वाला अध्याय है वो दृढ़बल से रिलेट करता है। सुश्रुत में आते हैं तो सुश्रुत में पहले निजागुण तो जैसे करके दो हैं, फिर दोषानुसार पांच हैं, और फिर छह भी बताए हैं दोषानुसार, तो दो पाँच छह माने हैं। वाग्भट में तीन बताए हैं, प्रथु, उन्नत और ग्रंथित। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि नाम थोड़े टिपिकल हैं, एग्जाम में आते हैं, प्रथु, उन्नत और ग्रंथित। तो प्रथु का मतलब होता है बड़ा और उन्नत का मतलब होता है उठा हुआ, ग्रंथित यानी गांठकार, ऐसे करके तीन होते हैं। तो यहाँ पर प्रथु उन्नत के लिए अपन याद करेंगे। वाग्भट जो है, वाग्भट कब पढ़ते हैं अपन? वाग्भट का पढ़ना जो है हमारा होता है यूजी में, क्योंकि फर्स्ट ईयर से वाग्भट रहती है। यू और जी पढ़ा कहाँ, वाग्भट कब पढ़ा है? यूजी में पढ़ा है। तो उन्नत ग्रंथित पढ़ा, उन्नत ग्रंथित, ऐसा करके इनको याद रखना है। पढ़ा, उन्नत ग्रंथित, ऐसे करके याद रखना है, ठीक है। सारंगधर में जो है वो नौ बताए हैं, सबसे ज्यादा नौ बताए हैं। तो देखिए हमने स्टार्ट किया था चरक के दो से, फिर दो से तीन हुए, सुश्रुत में पाँच छः हुए, और फिर जाके यहाँ पर वाग्भट ने नौ बताए और सारंगधर ने नौ बताए हैं। तो वाग्भट सारंगधर में पहुंचते पहुंचते कितने हो गए? नौ हो गए। तो शोथ जो है वो एक बढ़ने वाला होता है, फैलने वाला होता है, वो वैसा ही इसको याद करने का तरीका है कि सबसे कम जो है चरक में दो है और सबसे ज़्यादा है फैलते फैलते सारंगधर में और वाग्भट में कितने बताए गए हैं? नौ बताए गए। चरक में दो तीन थे, सुश्रुत में दो तीन से दो पाँच छः हुए, वाग्भट में तीन और नौ हुए और सारंगधर में नौ बताए गए हैं।
इसके बाद बढ़ते हैं ग्रंथि में। तो ग्रंथि में सुश्रुत और माधव ने, है ना, इनने पांच बताए, वाता पित्तज कफज, मेदोज ग्रंथि, सिरा ग्रंथि, ऐसे करके। सुश्रुत में ग्रंथि के नाम से चैप्टर ही है, सुश्रुत निदान अध्याय ग्यारह। यहाँ पर देखो दोषानुसार हमें याद रहेंगे, वाता पित्तज कफज इंपॉर्टेंट है, इनको गौर करना, मेदोज और सिरा ग्रंथि को। तो इनको चूंकि मेद में या सिरा में कोई ग्रंथि होगी तो किसको दिखाओगे, एम एस को दिखाओगे। सुश्रुत एम एस है ना, सर्जन है, एम एस एम डी, जो M S M D M S दो शब्द होते हैं, तो एम एस शल्य वालों को एम एस की उपाधि मिलती है। तो सुश्रुत को एम एस, एम एस में ये, ये मेदोज एम हो जाएगा और ये सिराज एस हो जाएगा, तो एम एस करके सुश्रुत में एम एस है। फिर आओ चरक, चूंकि चरक को कोई ग्रंथि वाला दिखाने आएगा तो सर्जरी करना उनका काम नहीं है, तो सर्जरी करना उनका काम नहीं है, तो वो दूसरे को रेफर करेंगे, दूसरे को रेफर करने के लिए एम एम एस बना के भेज देंगे कि ये, ये पेशेंट आया, इसको ये प्रॉब्लम है, इसके बारे में आपका क्या है ओपिनियन। तो एम एम एस बनाएंगे, यानी एम से मेदोज सिराज और एक एम से मांस ग्रंथि, तो ये है ना एम एम एस करके चरक बना के ओपिनियन लेंगे। यहाँ पर इंपॉर्टेंट है मांस ग्रंथि, मांस ग्रंथि का वर्णन सबसे पहले कहाँ है, तो चरक संहिता में। बैठे बैठे मांस होने लगता है, बड़ा होने लगता है, चरक काय चिकित्सा के काम थोड़ा कम होता है, उसमें मांस ग्रंथि बताई गई। वाग्भट में आते हैं तो उन्हें चरक के छह के अलावा रक्तज, अस्थिज और वृणज करके ग्रंथि बताई है। तो जब भी उनके पास कोई ग्रंथि वाला पेशेंट आता है, वो खूब इलाज करते हैं, पैसा कमाते हैं, पैसा कमाते हैं, तो ऐसा पेशेंट जब उनके पास आता है तो वो कहते हैं तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं। रब, रब का मतलब है रक्तज, आर से रक्तज, ए से अस्थिज और बा से वर्णज, रब, रब करके वाग्भट का है। सारंगधर में आते हैं, सारंगधर पारिक में दिया नहीं है लेकिन इंपॉर्टेंट है, हम उनको ध्यान देना है। तो सारंगधर में वातज, पित्तज, कफज, द्वंद्वज तीन, सन्निपातज, अभिघातज और विसज, ऐसे करके लास्ट के तीन के लिए अपन को याद रखना है। सब, सब बताया हुआ है, सन्निपातज, अभिघातज और विसज। तो तुझ में रब दिखता है और सारंगधर कहते हैं भैया मुझको तो सब दिखता है, है ना। सारंगधर क्या कह रहे हैं, मुझको तुझ में सब दिखता है, मतलब पूरी पेशेंट में सब कुछ दिख रहा है उनको। तो सा से सारंगधर, सा से सब, सन्निपातज जो है वो सारंगधर का है, तुझ में सब दिखता है। तो चरक में याद रखना है, चरक के पास मांस ग्रंथि है, है ना। सुश्रुत और आ, माधव के पास है केवल एमएस की डिग्री, मेदोज और शिरा ग्रंथि। वाग्भट में रब दिखता है और सारंगधर में सब दिखता है।
इसके बाद पढ़ते हैं अपन वृद्धि के भेदों में। तो वृद्धि के भेद जो सुश्रुत वाग्भट, वही अपना जो हमने पहले याद किया था, शुभ मासा, शुभ ब मा सा, शुभ मासा, इनने सात बताए हैं, वाता पित्तज कफज रक्तज मेदोज मूत्र वृद्धि और आंत वृद्धि, ऐसे करके टोटल कितने होते हैं? सात। चरक में केवल तीन है, चरक स्पेशल है, चरक में सोत अध्याय में इनका वर्णन है, ज़्यादा डिटेल वर्णन है नहीं है, तीन ही बताए हैं वृद्धि के भेद। कौन कौन से होते हैं? तो भग भ्रग्न कहते हैं वो वृद्धि को क्या बोलते हैं? हर्निया को भ्रग्न बोलते हैं। भ्रग्न या आंत वृद्धि, मूत्र वृद्धि और मेदोज वृद्धि, ऐसे करके दोषानुसार नहीं बताए चरक ने, दोषानुसार यानी ये माता पित्तज का रक्तज नहीं बताए हैं, बाकी तीनों बताए हैं चरक ने। एक स्पेशल ध्यान रखना, अंड वृद्धि वो एग्जाम में पूछा जाता है। अंड वृद्धि जो है वो सारंगधर ने बताई है, सारंगधर संहिता में इसका वर्णन है। सारंगधर संहिता का जो सातवां अध्याय है पूर्व खंड का, इसमें सभी दोषों जो रोग होते हैं उनके भेद बताए गए हैं। तो पूर्व खंड के सातवें अध्याय में जिसमें रोगों के भेद बताए गए उसमें ये लिखा है कि अंड वृद्धि एक प्रकार की होती है। तो अंड वृद्धि का वर्णन जो है वो किसमें? सारंगधर में। इसके बाद आते हैं स्लीपद में। तो चरक संहिता में स्लीपद के भेद नहीं है। चरक चिकित्सा अध्याय बारह जिसको सोत वाला चैप्टर है उसमें स्लीपद का उल्लेख आया है, लेकिन उसके भेद नहीं बताए गए हैं, है ना, संख्या नहीं आते हैं। इसके अलावा जो हम पारिक देखते हैं तो पारिक में <clears throat> एक भेद लिखा रहता है कि स्लीपद एक है चरक के हिसाब से। तो यहाँ मैं खंडन करना चाहता हूँ कि एक आंसर सही नहीं होगा, क्योंकि जो अष्ट अष्टोत्तरी अध्याय है उसमें एक रोग वाले जो भेद होते हैं उसमें उरुस्तंभ आता है, आपका अतवा निवेश आता है, महागद आता है। तो इस प्रकार से वहाँ पर कहीं पर भी स्लीपद का एक दोषज में भेद नहीं है। तो अष्टोत्तरी अध्याय में वर्णन नहीं है भेदों में, इसलिए अपन इसके भेद नहीं वर्णित हैं, ऐसा साफ साफ याद करेंगे। हम ऐसा नहीं याद करेंगे कि एक होता है, ठीक है, इसके भेद नहीं है क्योंकि अष्टोत्तरी अध्याय में इसके भेद नहीं बताए गए हैं। सुश्रुत में बात करें तो सुश्रुत में तीन होते हैं, दोषानुसार वाता पित्तज कफज। सुश्रुत निदान अध्याय तेरह अध्याय है, वो इसी से संबंधित है। फिर आए भगंदर के भेदों में, तो चरक में भेद वर्णित नहीं है, मैं समझा चुका हूँ। जब तक अष्टोदरी अध्याय में उसके भेद नहीं बताए जाते हैं तब तक अपन भेद काउंट नहीं करते हैं। तो यहाँ पर भेद काउंट करना गलत है, इसलिए अपन भेद नहीं वर्णित ऐसा ही याद करेंगे। सुश्रुत में पांच बताए हैं। वातज को सतपौनक कहते हैं, ये भी हमें ध्यान रखना है। वातज को सतपौनक कहते हैं। सत का मतलब होता है सौ और पौनक का मतलब होता है छेद। तो वातज जो होता है वो उसमें छोटे छोटे सौ छेद होते हैं, तो गति होगी, छेद होगी तो गति होगी, गति यानी वात दोष, गति यानी वात दोष, यानी सतपौनक यानी वातज। पित्तज में आते हैं तो पित्तज को उष्ण ग्रीव कहते हैं। एग्जाम में पूछा जाता है कौन सा जो है पित्तज होता है, तो देखो उष्ण जो ऊँट गिरी, ऊँट की ग्रीवा लिखा ना उष्ण, वो रिसेंबल करता है उष्ण से, जैसे पित्त का गुण कौन सा होता है? उष्ण होता है, तो वैसे ही यहाँ पित्तज में उष्ण ग्रीव आता है, ऐसा याद करना है। कफ को जल कहते हैं, जल का हमेशा स्राव होता है तो स्राव से याद करना है परिस्रावी, कफज वाले को परिस्रावी कहते हैं। सन्निपात जब कहते हैं जब कोई चीज तीन से या चार से अधिक होती है तो सम्मुख नदी किनारे जो मिलते हैं वो बहुत अधिक संख्या में मिलते हैं। नदी किनारे जाते हैं तो शंख शंभुक बहुत अधिक संख्या में मिलते हैं, तो सन्निपात जो है वो शंभु का व्रत होता है। ऐसे इनके नाम याद रखने हैं। फिर से याद करते हैं कि बातज वाले में छोटे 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 छेद होते हैं तो इसलिए उसको सतपौनक कहते हैं। बात गति करती है तो छेद में से गति कर जाएगी, बातज वाले को सतपौनक कहते हैं। पित्तज वाला उष्ण होता है, ऊँट की ग्रीवा जैसा होता है, उष्ण ग्रीव। कफज वाला स्राव निकालता है, परिस्रावी। सन्निपातज यानी बहुत सारी संख्या में शंभुक मिलते हैं नदी किनारे, तो सन्निपातज शंभुक का व्रत है। और पांचवा होता है छतज। ऐसे करके सुश्रुत निदान अध्याय चार में भगंदर के भेदों का वर्णन किया गया है। फिर आते हैं वाग्भट और सारंगधर ने, इनने तीन और अतिरिक्त माने हैं, परिक्षेपी, रिजु और अर्श भगंदर। क्रमशः द्वंद्वज होते हैं परिक्षेपी, रिजु और अर्शभंगा, अर्श भगंदर। आप सभी को मालूम है उत्कटासन या एक ही आसन में बैठने के कारण भगंदर होता है। तो यहाँ पर हमने इन इन तीनों को द्वंद्वज को याद रखने के लिए फॉर्मूला बना लिया। कई फॉर्मूले पहले से ही बने होते हैं, जैसे आदमी एक फॉर्मूला इंग्लिश का बनाता है पी आर ए, है ना, पी आर ओ होता है, पी आर ए है यहाँ पर। दूसरा है कि अर्शो भगंदर एक बीमारी है, इसमें अर्श भगंदर दोनों हो रहे हैं, तो दोनों हो रहे हैं तो अपन ने किसी को करवा दिया, भैया किसको करें, तो एक अपन ने बोला पारिचित, पुराना एक नाम ले रहा हूं मैं आपको, पारिचित ऋषि, पारिचित ऋषि को भगंदर, पारिचित ऋषि को क्या हो गया, अर्शो भगंदर हो गया, है ना, अर्शो भगंदर दोनों हो गया। ऐसा करके आप दिमाग में रखोगे तो आपको याद आ जाएंगी कि ये द्वंद्वज का फॉर्मूला है। द्वंद्वज में पहले हमेशा वात पित्त की बात होती है, फिर वात कफ की बात होती है, और फिर उसके बाद में जो है अर्श जो है कफ वात पित्त वात कफ और फिर लास्ट में कफ पित्त की बात होती है। फिर बढ़ते हैं अर्श के भेदों में, तो अर्श के भेद सुश्रुत संहिता में छह बताए हैं, वाता पित्तज कफ रक्ति वाता पित्तज कफ रक्त सन्निपातज और सहज, ऐसे करके छह बताए हैं।
चरक में और वाग्भट में दो बताए हैं, सहज और उत्तर कालज का वर्णन आता है। इसके अलावा सहज उत्तर कालज जो है वो अर्श जो चिकित्सा अध्याय है उसमें उसमें वर्णन आता है, और जो अष्टोदय अध्याय है उसमें शुष्क और शराबी का वर्णन आता है। शुष्क में वात का दोष होता है और शराबी में पित्त रक्त दोष होता है। रक्त पित्त में वैसे ही स्राव होता है तो याद रहता है, रक्त पित्त में क्या होता है, स्राव होता है, तो वो वैसे ही याद हो जाता है। रक्त पित्त उल्टा पित्त रक्त को उल्टा कर देंगे तो रक्त पित्त हो जाएगा। तो प्रास्रावी अर्श में रक्त पित्त दोष होता है और शुष्क वाले में वात का दोष होता है। सारंगधर में छह बताया, उन्हें दोष अनुसार वाता पित्तज कफज सन्निपातज रक्तज और संसर्गाज बताया। तो संसर्गत किसका भेद होता है, पुराने पेपर्स में आपको ये क्वेश्चन मिलेगा। तो संसर्गज भेद जो है वो अर्श का बताया है, किसने बताया, सारंगधर। इस सा से चालू हुआ है, देखो सा से संसर्गज, अभी अपन पढ़े था आशय में सा से स्तनाशय है ना, और सा से सन्निपात सब दिखता है, वो सारंगधर में था। भेद दो भी माने, सहज और उत्तर जन्मज भी माने और शुष्क और आर्द्र भी माने। यानी चरक के जैसे चरक सूत स्थान में शुष्क और आर्द्र बताते हैं और चिकित्सा स्थान में सहज और उत्तर जन्मज बताते हैं, वैसे ही दोनों इन लोग इसने भी सारंगधर ने भी बताए हैं। फिर आते हैं अर्श के दोष में, तो अर्श के दोष में लिखा है सर्वेषां च अर्श समिस्थानम मेदो मांस त्वचा च, यानी अर्श के जो अधिष्ठान होते हैं उसमें मेद मांस और त्वचा आती है, ठीक है। जबकि सुश्रुत के में आता है त्वक और मांस, तो ठीक है। अर्श का पेशेंट आता है, पेशेंट को ट्रीट करते हैं तो चरक कहते हैं तुम महान, तू और माँ, तुम तुम महान हो, तुम दवाई से सर्जरी से इसको ठीक कर लेते हो, तू महान। अर्श का पेशेंट जो है कैसे ट्रीट होगा, चाहे चिकित्सा में दवाई से ठीक ठीक होगा, ठीक है। तो चरक कह रहे हैं तुम महान, यानी त्वक मांस और महान यानी मेद, त्वक मांस मांस और मेद, तुम महान करके याद करने। और सुश्रुत जो है वो तुम नहीं लगाते, तू लगाते हैं, तू महान, क्योंकि अल्टीमेटली तो सुश्रुत के पास ही आना है किसी को, सर्जरी के बिना तो ठीक होता ही नहीं है, तो फिर वो क्यों क्यों ढंग से बात करेंगे। तो चरक तो अच्छे से बात कर रहे हैं, तू महान है, लेकिन सुश्रुत कह रहे हैं तू महान नहीं है, तुम महान नहीं है, तू महान है। तो तू महान और तुम महान करके दोनों को याद रखा जा सकता है। अर्श ऐसा रोग है जिसमें पेशेंट काय चिकित्सा में भी जाता है और सर्जरी में भी जाता है। सर्जरी वाले ढंग से बात नहीं कर रहे क्योंकि उन्हें मालूम है आना तो मेरे पास ही है, तू महान है, दिखा ले चरक को, तू महान है, तुम महान हो, दिखाओ चरक सुश्रुत को, तू महान तुम महान करके ऐसे याद रखना है।
फिर आते हैं पांडु के भेदों में, तो पांडु के भेद चरक और माधव में जो है पांच बताए हैं, वाता पित्तज कफा सन्निपातज और मेदिका भक्षण। तो मेदिका भक्षण पांडु जो है वो चरक ने वर्णित किया हुआ है सबसे पहले। सुश्रुत इसको नहीं मानते, सुश्रुत कहते हैं मिट्टी खाने से क्या होता है, है ना, कि जैसी मिट्टी खाएगा वैसा दोष बढ़ जाएगा। तो उनने मिट्टी में दोष बता के मृदिका भक्षण जन पांडु नहीं बताया है, चार ही बताए हैं, वातज पित्तज कफज और त्रिदोषज। हारित में चलते हैं तो हारित में जो है टोटल आठ बताए हैं, वाता पित्तज कफज त्रिदोषज मृदिका भक्षण जन कामला कुन कामला और हलीमक। तो हारित में जो है इनकी संख्या बढ़ के कितनी हो जाती है, आठ हो जाती है। कामला कुंभ कामला और हलीमक जोड़ देते हैं, ये भी एग्जाम में बहुत आता है। फिर आते हैं कामला के दूस। कामला के दूस जो है वो कौन होता है, तो तत्पितक पित्तम असक मांस दग्धवा। पित्त जो है असक और मांस को दग्ध करके, तो असक मतलब हो गया रक्त और मांस, कुल मिला के कामला के दूस क्या होते हैं, रक्त और मांस। इसको शॉर्ट में याद कराने के लिए मैं बोलता हूँ राम, रक्त का आर और मांस का एम, तो राम। ऐसे बहुत सारे दोष होते हैं, बहुत सारे रोग होते हैं जो कि रक्त और मांस के कारण होते हैं। जैसे कामला, कामला के अलावा भगंदर, भगंदर में भी जो है रक्त और मांस ही दोष होते हैं। भगंदर के अलावा स्तन रोग, स्तन रोग में भी रक्त और मांस दोष होते हैं। तो ये कॉमन है, कामला, भगंदर और स्तन रोग, इन इन तीनों के दोष एक जैसे होते हैं, रक्त और मांस। जो काश्यप, जो पारिक गाइड में दिया हुआ है वो गलत दिया है, उसमें कामला के दूसरे ना लिख के पांडु के दूसरे लिखे हैं, है ना, गाइड में गलत दिया हुआ है, पांडु के दूसरे लिखे हैं। पांडु के दोष होते हैं प्रादुष्यम कफ वात असक त्वक मांसानी करोति चा, यानी कि जो पांडु के दोष होते हैं वो कौन कौन से होते हैं, असक यानी रक्त, असक यानी रक्त, त्वचा और मांस, ये होते हैं। ठीक है, याद रखने के लिए यहाँ पर लिखते हैं अपन कि चरक कह रहे हैं कि तेरी का है ना रक्त, तेरी माँ को पांडु हुआ, तेरी माँ को पांडु हुआ, तो सुश्रुत कहते हैं कोई टेंशन मत लो, मैं रक्त दे दूंगा, मैं एनीमिक नहीं होने दूंगा, मैं उसको रक्त प्रदान कर दूंगा। तो तेरी माँ को पांडु, और सुश्रुत कहते हैं कि हम उसको अपना रक्त देंगे, अगर तुम्हारी माँ को पांडु होता है तो तेरी माँ, तो त्वक रक्त और मांस, ऐसे पांडु में दूस होते हैं, त्वक रक्त और मांस। सुश्रुत कहते हैं कि मैं उसको क्या दे दूंगा, अपना रक्त दे दूंगा। सुश्रुत संहिता में उत्तर स्थान में वर्णन है पांडु का, और उसमें विदुष्य रक्तम निवेशणे विदुष्य रक्तम केवल रक्त दोष बताए गए। तो ये पारिक गाइड में गलत लिखा हुआ है, पारिक गाइड में लिखा हुआ है कामला के दूस, जबकि वो कामला के दूस से नहीं, वो पांडु के दूस से।
फिर बढ़ते हैं हिक्का के भेदों में। तो हिक्का के भेद जो है वो चरक में तो पांच बताए हैं, सुश्रुत, वाग्भट, माधव और सारंगधर। शुभ मासा ने पांच बताए, अन्यजा, क्षुद्रजा, महती, गंभीरा, यमला और है ना महती गंबा जो है यमला हिक्का। तो यमला पगला दीवाना, ये जो गाना है इन चारों का है, समझो यमला पगला दीवाना है ना जट, ऐसे करके ये चार हैं, यमला पी, प, यमला पगला दीवाना जट। इतनी सी बात न जाना, इतनी सी बात न जाना, बा से व्याप्यता। यमला क्या नहीं जानता है, बात नहीं जानता है, तो चरक में वा से व्याप्यता है और सुश्रुत में यमला है। यमला पगला दीवाना गाना सुना होगा, पिक्चर देखी होगी आप लोगों ने। यमला क्या नहीं जानता, बात नहीं जानता, तो यमला की जगह जो है सुश्रुत में, मतलब यमला की जगह चरक में क्या है, व्याप्यता है। फिर आते हैं अतिसार के भेदों में। तो चरक में अतिसार के भेद बताए वाता पित्तज कफज सन्निपातज शोकज और भयज। चरक को भय मत है, किससे, सर्जरी का भय है, सर्जरी से डरते हैं, कहीं मुझे सर्जरी न कराने पड़ जाए, सुश्रुत के पास जाना पड़ेगा। तो चरक को सर्जरी से भय लगता है। चरक में जो एक्स्ट्रा अलग है दूसरों से वो है भयज। ये, ये चरक के अष्टोदय अध्याय उन्नीसवें अध्याय में बताए गए हैं, है ना, कि दो रोग हैं जो है वो छह संख्या वाले होते हैं, अतिसार और उदावर्त। चरक सिद्धि स्थान जो आठवां चैप्टर है उसमें छत्तीस भेद बताए गए हैं। ये द्रणवल का कहलाएगा क्योंकि सिद्धि स्थान द्रणवल ने लिखा है, तो एक प्रकार से चरक सिद्धि स्थान में कोई चीज लिखेंगे तो द्रणवल को रिसेंबल करेगी, द्रव्यगुण का मत माना जाएगा। द्रणवल के अनुसार जो है वो एक प्रकार से अतिसार के भेद जो है वो छत्तीस होते हैं। सुश्रुत माधव ने छह बताया, वाता पित्तज कफज सन्निपातज शोकज और आमज। तो यहाँ पर उनने जो भय था, अब सर्जरी का भय सुश्रुत को थोड़ी नहीं लगेगा, वो तो दिन रात सर्जरी कहते हैं। उन्हें किसका भय लगे, आम, कहीं मुझे आम दोष ना हो जाए, मुझे चरक को ना दिखाना पड़े। तो जो फेमस लोग हैं वो एक दूसरे से बचते हैं, बड़ी बड़ी सेलिब्रिटीज। तो ऐसा याद करना है, चरक को सर्जरी से भय लगता है, भय बताया, और सुश्रुत को आम से डर लगता है, है ना, सांप थप्पड़ से डर नहीं लगता है, प्यार से लगता है। यहाँ तो इसको क्रो है ना, सर्जरी से डर नहीं लग रहा, आम से डर लगता है सुश्रुत को, ऐसा करके याद रखना है। वाग्भट संख्या में दो हैं तो इन्हें दो और अलग से बताए हैं, सामो निराम यानी साम निराम और सरक निरक्त यानी कि है ना रक्त अतिसार जो होता है वो भी इसमें गिना दिया कि दो भेद और होते हैं। अष्टांग ने अतिरिक्त दो भेद और भी माने चरक के, चरक के अलावा। सारंगधर की बात आती है, सारंगधर वाला काश्यप गाइड में नहीं लिखा है, लेकिन सारंगधर का भी इक्वल इम्पोर्टेंट है। सारंगधर ने सात बताया, वाता पित्तज कफा सन्निपातज शोकज और भयज। तो ये देखो दोनों का कॉम्बिनेशन, चरक कह रहे थे भयज, सुश्रुत कह रहे थे आमज, सारंगधर ने दोनों मान लिए भैया ठीक है।
दोनों बता दिए। कुल मिला के सारंगधर में दोनों बताए गए हैं, सात भेद बताए गए हैं। अतिसार के कितने भेद बताए? सात। सारंगधर के पूर्व अध्याय के सातवें अध्याय का सातवां श्लोक है, उसमें ये आता है। तो पूर्व खंड जो है, पूर्व खंड का जो सातवां चैप्टर है वो टोटली जो है उसमें रोगों के भेद बताए गए हैं सारंगधर के पूर्व खंड के सातवें चैप्टर में। फिर आते हैं तृष्णा में, तो तृष्णा के भेद जो है चरक में पांच हैं, वातज पित्तज कफज तृष्णा नहीं होती है, आमज होती है, रस छेद और उपसर्गज, ऐसे करके चरक में बताए हैं। तो आमज तृष्णा का वर्णन सबसे पहले चरक में आता है। सुश्रुत माधव ने सात बताया, वाता पित्तज कफज क्षयज और क्षतज। तो देखो क्षतज किसका भेद है? क्षतज विसर्ग का भी भेद होता है, क्षतज उपसर्ग का भी भेद होता है, क्षतज तृष्णा का भी, का भी भेद होता है, क्षतज ग्रंथि भी होती है। क्षतज भेद बताएं। सुश्रुत के अलावा वाग्भट सारंगधर ने छह माने, इनने वाता पित्तज कफज सन्निपाता छह जो उपसर्गज बताए। तो क्वेश्चन ये बनेगा कि भाई कौन सी तृष्णा का वर्णन किसने नहीं किया है? तो क्षतज तृष्णा जो है चरक में नहीं है, कफज तृष्णा चरक में नहीं है, और उपसर्गज तृष्णा जो है सुश्रुत में नहीं है। उपसर्गज कॉमन है, उपसर्गज केवल जो है चरक और वाग्भट में है उपसर्गज। वैसे ही आम जो है वो चरक में है और आपकी सुश्रुत में आमज है, खास ये आपके वाग्भट में आमज नहीं बताई गई है। तो ये सारे क्वेश्चन बनते हैं कि सन्निपात तृष्णा का वर्णन किसने किया, तो वाग्भट ने किया हुआ है। उपसर्ग तृष्णा किसने बताई किसने नहीं बताई, तो चरक ने बताई हुई है और वाग्भट ने बताई हुई है, सुश्रुत ने नहीं बताई है। ये सारे क्वेश्चन इनमें से बनते हैं, गौर करने वाले होते हैं। फिर आते हैं विसर्ग के भेद। चरक माधव में सात बताए, वाता पित्तज कफज आग्नेय है ना, जो बात पित्त दोष वाला होता है वो आग्नेय होता है, ये ध्यान रखना है। फिर बात कफज वाला जो है वो ग्रंथि होता है और कदर्म जो है पित्त कफज होता है, है ना। वो कीचड़ है, कीचड़ बिना पित्त और कफ के नहीं बनेगा। ग्रंथि वो होना बहुत खराब है, बहुत खराब यानी बात कफ, बहुत कफ यानी बात कफ, बात कफज होती है ग्रंथि। अग्नि, अग्नि यानी गर्म कौन होते हैं हमेशा वीआईपी लोग होते हैं, वीआईपी यानी बात पित्त है ना। और बहुत खराब है ग्रंथि होना। कदर्म में होते हैं पित्त कफ दोष, ये हमें मालूम होना चाहिए। सुश्रुत ने पांच बताया, वाता पित्तज कफज सन्निपाता जो क्षतज। तो क्षतज किसका भेद है ये मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, वो एग्जाम में आता है। क्षतज ऊपर हमने तृष्णा में भी पढ़ लिया और नीचे हमने तृष्णा का जो उपद्रव, जिसका उपद्रव है विसर्ग, वो भी पढ़ा। फिर आओ सारंगधर में, सारंगधर ने वाता पित्तज कफज द्वंद्वज और सन्निपातज अग्निदहज और अभिघातज और बताया। तो यहाँ ग्रंथि में भी सारंगधर ने सन्निपातज, अग्निदाहज और अभिघातज बताए हैं। फिर आते हैं विष के वेग में, मनुष्य में विष के वेग जो है सुश्रुत में सात बताए गए हैं। अष्टांग में सुश्रुत मनुष्य में विष के वेग जो है सात बताए गए हैं। चरक में जो है वो आठ बताए गए हैं। चरक में आठ बहुत लकी नंबर है, चरक आठ के बिना बात बात करते ही नहीं है। चरक संहिता में अष्ट मांगलिक पद आठ हैं, स्मृति के कारण आठ हैं, प्रत्यक्ष में बाधा कारण आठ हैं, प्रायोगिक धूमपाल काल आठ हैं, एक वैद्य से दूसरे वैद्य को जो प्रश्न करना चाहिए वो भी आठ हैं। तो कुल मिला के चरक हमेशा आठ ही मानते हैं, आठ में ही मृत्यु होती है अष्टम वेग में, विष के वेग में, तो चरक में आठ बताएं, ऐसा ध्यान रखना है। पशुओं में चार होते हैं और पक्षियों में तीन होते हैं। पशु वैसे ही चतुष्पाद कहलाते हैं, श्लोक में आता ही है चतुष्पादा, चतुष्पादा चतुर्विधम, और पक्षी में तीन होते हैं। पक्षी दो पैर एक चोंच तो होती है पक्षियों में, तो पक्षियों में तीन होते हैं, त्रिविधम पक्षिणम त्रिविधम पक्षियों में तीन होते हैं। तो ये था तुलनात्मक अध्ययन जो पेज नंबर तीन और चार का। इसमें एक दो गलतियां हैं पारख की जो मैंने आपको यहाँ पर गौर कराई, तो आप इसको अच्छी तरह से नोट कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, आप सभी का धन्यवाद।